नमस्ते, welcome to sweet and spicy. हर सुबह हमें वही चिंता रहती है कि आज नाश्ते में क्या बनाएं जो सबको पसंद भी आए और सबका पेट भी भर जाए। तो आज मैं ऐसी ही एक recipe gobiparatha आपके सामने लेके आई हूँ, जिसमें पराठे के अंदर पत्ता गोभी का चटपटा सा मसाला stuffing ऐड किया होता है। आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं। उसके लिए मैंने एक बोल में एक कप जितना आटा लिया है। अब उसके अंदर मैं स्वाद अनुसार नमक ऐड करूँगी। साथ ही हम उसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून जितना ऑयल। अब इन सबको हम अपने हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो चुका है। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए हमारा जो आटा है उसे गूंद लेना है। हमें मेक श्योर करना है हमारा जो आटा है वो बहुत हार्ड भी ना हो और बहुत सॉफ्ट भी ना हो। आप देख सकते हैं हमारा जो आटा है वो गूंद चुका है और वो ना ही बहुत हार्ड है और ना ही बहुत सॉफ्ट है। अब हम क्या करेंगे, उसे रेस्ट करने के लिए साइड पे रख देंगे। जब तक वो रेस्ट कर रहा है तब तक हम अंदर की stuffing रेडी कर लेते हैं। Stuffing के लिए मैंने जो पत्ता गोभी है उसे क्रश कर लिया है और अब मैं उसका पानी निकाल लूँगी ताकि उसमें से सारा मॉइस्चर निकल जाए और हमें पराठे बेलने में आसानी रहे। हमने अपने गोभी का सारा जो मॉइस्चर है वो निकाल लिया है। अब आगे की प्रोसेस करेंगे, जिसके लिए मैंने एक पैन में एक टीस्पून जितना ऑयल लिया है। अब मैं उसमें दो टीस्पून जितनी हरी मिर्च एंड अदरक की पेस्ट ऐड करूँगी। अब हम उसे अच्छी तरीके से चला लेंगे। उसके बाद मैं उसमें ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून जितना गरम मसाला, उसे भी मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। हमें जो हमारे गैस की फ्लेम है वो धीमी रखनी है। अब हम उसमें ऐड करेंगे हमारी जो क्रश की हुई पत्ता गोभी है वो, और उसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम उसमें ऐड करेंगे दो टीस्पून जितना जीरा पाउडर। उसके साथ ही उसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून जितना आमचूर पाउडर। उसके बाद उसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और इन सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और हम उसे थोड़ी देर के लिए रोस्ट होने देंगे। अब हमारा जो stuffing है वो अच्छी तरीके से मिक्स भी हो चुका है और रोस्ट भी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, हम उसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हम paratha बनाएंगे।
अब हमारे अब पराठे बेलने के लिए मैं क्या करूँगी, मैं छोटे-छोटे गुल्ले कर लूँगी और उसकी छोटी-छोटी रोटियाँ बना लेंगी। क्योंकि हम क्या करेंगे, वो जो रोटियाँ होती है, दो रोटियों के बीच में हम हमारा स्टफिंग ऐड करेंगे, ताकि क्या है, हमारा जो स्टफिंग है वो पूरे पराठे में दिखे। आप देख सकते हैं मैंने पुरिया के जैसी रोटियाँ बेली है उसके साइज़ की, ताकि जब हम दो रोटियाँ इकट्ठी करेंगे तब हमारा जो paratha है वो बहुत बड़ा ना बन जाए। अब आप देख सकते हैं मैं इसके अंदर स्टफिंग ऐड कर रही हूँ। स्टफिंग हमें भर भर के डालनी है। देख सकते हैं मैंने कितनी सारी स्टफिंग ऐड की है। अब मैं इसके ऊपर हमारी जो दूसरी रोटी है वो लगा दूंगी और उसकी साइड को ऐसे प्रेस करके सील कर लेंगे और उसके बाद में हम उसे ऐसे रोल कर लेंगे, ताकि क्या होगा, हमारा जो स्टफिंग है वो हम जब वापस बेलेंगे तब वो बाहर ना निकल आए। अब देख सकते हैं मैंने उसे अच्छी तरीके से सील कर लिया है। अब मैं उसे थोड़ा सा प्रेस कर लूँगी ताकि वो खुल ना जाए और हम ऐसे कर लेंगे ताकि उसका जो अंदर का स्टफिंग है वो स्प्रेड हो जाए अच्छी तरीके से। अब हम उसे वापस से थोड़ा बेल लेंगे, थोड़ा पतला कर लेंगे। मैंने इसके लिए थोड़ा सूखा आटा लिया है ताकि बेलने में आसानी रहे। देख सकते हैं हमारा जो paratha है वो रेडी है। अब हम उसे सेक लेंगे। उसके लिए मैंने एक पैन लिया है, उसे हम गरम कर लेंगे और उसमें हमारा paratha डाल देंगे। हम उसे मीडियम फ्लेम में सेक लेंगे। मैं उसके ऊपर थोड़ा ऑयल लगा लूँगी। अगर आप घी में सेकना चाह, चाहते हैं तो आप घी लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पे ऑयल लिया है। हमें आँच मीडियम ही रखनी है ताकि हमारा जो paratha है वो जल ना जाए और अच्छी तरीके से पक जाए। देख सकते हैं वो कितना अच्छा पक रहा है। हमारा जो paratha है ये और रेडी है। अब हम उसे निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम हमारे सारे पराठे सेक लेंगे। आप देख सकते हो कितना बढ़िया लग रहा है और ट्रस्ट मी वो खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। देखिए मैंने उसे दही और अचार के साथ सर्व किया है। आप उसे चाय के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं, आप उसे केचप के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं या फिर पुदीने की चटनी के साथ भी खा सकते हैं। आप देख सकते हैं इसमें स्टफिंग दिख रहा है। देखिए कितना अच्छा स्टफिंग आया है।
वो खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी चैनल को लाइक, शेयर एंड subscribe करें। Thank you.